गैस आपने जो भी स्क्रीन पर वीडियो देखी ये वाली वीडियो इंस्टाग्राम रिल पर काफी जदा वाइरल हो रही है मेरे पास काफी लोगों के डियाम आये के सर ये वाली वीडियो का टुटोरियल लेकर आओ सो गैस आज आपको मैं इसी वीडियो का टुटोरियल बताने वाला हूँ बहुती आसान तरीके से बस आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर से करना चेनल पर नहीं है तो चेनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन का बटन दबा लेना सो गैस आते हैं वीडियो की तर इस वाली वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मॉबाइल में सिक्योर VPN अप्लिकेशन डाउwnोड कर लेनी प्ले स्टॉर से और आपको इसे कनेट कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको केप का टेप उपन करनी है अगर आपके पास केप का टेप नहीं है लिंक मिल जाएका डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलिग्राम पर जाकर डाउनलोड कर लेना, नियू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है, यहां से आपको एक वीडियो को एड करना है, जिस पर आप यह वाली वीडियो बनाना चाहते हो, नीचे एड पर क्लिक कर देना है, बस आपको वीडियो में लास्ट टक बने रहना है, अब वीडियो लेने के बाद आपको क्या करना है, इसमें आपको एफेक्ट लगाना है, तो कौन से लगाना है, कहां से लगाना है, मैंने एक वीडियो पर पहले से लगा के रख लिया है, मैं आपको दिखा देता हूँ शुरू में आने के बाद नीचे effect पर click करना है यहाँ पर आपको video effect पर click करना है video effect पर click करने के बाद यहाँ पर option आएगा opening and closing का second number पर जो आ रहा है इस पर आपको click करना है इसमें first में जो billar है hello billar लगा के right कर देना है effect पर click करके adjust पर click करके intensity फुल करके right कर देना है अभी आपको आगी चलना है यहाँ पर आपको कहाँ पर आना है बता देता हूँ मैं आपको time through बता दो आपको same इसी time से लगाना है यह वाले effect वरना आपका effect खराब हो जाएगा तो यहाँ पर देखिए आपको पर click करने के बाद आप थोड़ा से यहाँ पर नीचे चलोगे यहाँ पर आपको मिलेगा देखिए जिसका नाम है vibration flash यह वाले effect मिलेगा यह लगाके न right कर देना है इसका size आपको end तक कर देना है बढ़ा करके खीच कर ठीक है इतना करने के बाद सबसे पहले तो आपको उपर size पर click करके यहाँ से पहले वीडियो को save कर लेना है वीडियो save आपको करने के बाद क्या करना है बताता हूँ guys केप का टेप में वीडियो save होने के बाद यहाँ पर आपको बाहर को आ जाना है VN app को open करना है यह आपको play store एप store दोनों पर मिल जाएगा ठीक है मीचे आपको plus वाल आइकन पर click करके new project पर click करके जो वीडियो का इस आपने अभी save करी आपको उसी वीडियो को लेना है इस वीडियो में automatic music रहेगा यहाँ से mute कर देना है end में black वाल वाटरमा डिलीट कर देना है starting माना है add audio पर click करना है music पर click करना है my music पर click करना है music library में click करना है यहाँ से आपको music लगा देना है music का लिंक आपको description में मिल जाएगा पहले आपको download करके रख लेना है फिर आपको नीचे beats पर click करना है guys आपको अपने music पर यह 3 beats लगा लेने है beats लगाने से आपके वीडियो बहुत आसानी से बन जाएगी beats आपको किस time पर लगाने है मैं आपको timing बता देता हूँ first वाली beat आपको लगाने है 1.90 पर second beat 4.75 पर third beat 6.51 पर यह आपको 3 beat लगा के right कर देना है अभी guys आपको 3 beat पर click करके अपनी वीडियो को split कर लेना है split करने के बाद आपको effect लगाने है कौन से लगा होगा यहाँ पर मैंने एक वीडियो पहले से बना के रख लिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको कौन से effect लगाने ऐसे guys आपके अच्छे समझ में आ जाएगा तो देखिए आपको first वाली को छोड़ देना है second वीडियो पर click करना है नीचे आपको एक option मिलेगा zoom name का zoom पर click करके second वाली वीडियो में zoom in लगाना है और जो third वाली और four वाली वीडियो आएगी न उन पर आपको click करके zoom out वाला लगा लेना है सो guys यहाँ पर हमारी वीडियो बन गई है I hope आपके अच्छे समझ में आया होगा वीडियो आपको पसंद आयो लाइक जरूर से करना वीडियो आपको gallery में save करने के लिए उपर download वाली option पर click करके यहाँ से वीडियो को save कर लेना है सो guys मिलते है next वीडियो में